नमस्कार दोस्तों मेरे पाम रेडिंग चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आई आज 22 वर्स के पुरुस के पाम का एनारेसेस करेंगे इनके सवालों का जबाब करेंगे तो सर पर थम इनके सवालों को सुड़ेंगे फिर एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे उ इनका कोशन इस प्रकार है, वरतमान समय में ये जॉब कर रहे हैं, थोड़ा आशांत रहे हैं, तो इस विशेपर भी इनको जानना है कि आशांती के क्या योग हैं, क्यों योग हैं, कब तक रहेगा, आगे का जीवन कैसा रहेगा, कोई बड़ी दिक्कत तो नहीं, कभी कभी अशांती की बहुत बड़ी वज़ा भी हो जाती है, कि आपके जीवन में कोई बहुत बड़ी दुरगटना गटने वाली है, तब भी आप अशांत रहते हैं, तो क्या यही तो नहीं, और आगे का जीवन कैसा रहेगा, और हतिरी पर क्या शिकरावस्था बनी है, केरियर में कैसा ग्रोथ रहेगा, इन साड़े महात्पून विशव पर इनको जानना है, तो आप बिलकुल चिंता ना करें, आपके कोश्चन्स को मैंने गहराई पुरवक सुन लिया है, अब देखने का और बताने का कोशिश करूँगा, और चीजों को बहुत क्राइड़ी दूँगा क्या क्या चीज़े मुझे दिखनी है, क्या कैसे चीज़े हो सकती है, अब बिशव पर वचार करेंगे, तो सबसे पहले हम पॉजिटिव चीज़ को समझते हैं कि पॉजिटिविटी क्या क्या है, पॉजिटिविटी में ना भाग्य रेका आपकी बड़ी शानदार है, इस बाग्य रेका बहतर चल रही है, जहां से भी दिख रही है, सरकारी छे दिर से भी धनलाव के योग बने है, तो इस प्रकार की बाग्य रेका हो, चमतकारी बाग्य रेका मानी जाती है, ऐसी बाग्य रेका आपको धनलाव कराती है, तो लाइफ में धन को लेके दिक्कत तो कभी ये तो मैं आस्वस्त कर सकता हूँ आपको जब भी धन के आवशक्ता होगी कहीं न कई से आपके पास आही जाएगा तो धन को लेके विशेसकर समस्याई नहीं रहेंगी विशेसकर दिक्कते नहीं रहेंगी धन की आगमन बड़ी अच्छी दिख रही है पैसे को लेके प को भी लेके कोई विशेस दिक्कते नहीं है और ऐसे वेक्ति दिकारिक सम्मान को प्राप्त जरूर करते हैं ऐसे वेक्ति अपने जीवन में विशेस दिक्कतों को प्राप्त नहीं करते विशेस दिक्कते इनके जीवन में होती नहीं है चलिए जी ये तो हो गई बात अब हम विचार करते हैं और चीजों पर गहराई पुरवक देखते और समझते हैं बुद्रेका बरी शांदार है इस परकार की बुद्रेका आगे चलके आप वैपार भी कर सकते इस बात कर परचे कराती है कुछ मनि ट्राइंगल जैसे ही आग उरती है तो ये इंडिकेट कर रही है कि जातक के जिन्दगी में ये दनलाव कराती ही पैसे को लेके दिक्कत नहीं होता है उसके बाद अगर मैं और पॉस्टिविटी दिखा हूँ तो जीबन रेखा के पर एक समय के बाद प्रोग्रस रेखा है तो लाइफ में तरक्की होगी अब मैंने एक शब्द का प्रयोग कि एक समय के बाद तो एक समय तक आपकी जिन्दगी कैसी रेगे उस विशे पर हम आगे विचार करते हैं तो थोड़ा दिक्कत मुझे दिख रहा है अब इसके बाद और पॉस्टिविटी देखू शुक्र बढ़िया है और आपके मंगल पर कुछ स्क्वाइर साइन इस प्रकार की स्थतियां अगर किसी वेक्टिक इतली पर रहेगी तो ऐसे वेक्टिक जीवन में दनलाव जरूर करते हैं पैसा जरूर आता है ना की तो बात नहीं है तो चलो जी ये तो ओगी पॉस्टिव बाद अब परशानिया क्यों है नेगेटिविटी क्या है तो बड़ा कारण रहेगा आपके जिबन पर नाकाम्यावी का बरश्पति अगर किसी वेक्टि की गरबर हो तो इसके लिए इनको इमेडियेट उपाए करना चाहिए क्योंकि ये बरश्पति अगर गरबर हो तो ऐसे वेक्टि निराशावादी हो जाते है जीवन में हर चीज र सक्सेस करना भी चाहते है तरक्की करना भी चाहते है लेगिन किसी गरबर हो तो ये एक मेजर कारण आपके लिए थोड़ी चालेंजिंग रहेगी परिसिद्धी के योग बने है तो ऐसे वेक्ति को ज़रूर कुंडली दिखा के इस आयू के लिए खास करके precautions और उपाय ज़रूर करने चाहिए तो देखो हाथ से चीज़े diagnosis हो जाती मांकि मैं आपको उपाय देदूंगा तो ये 25 वरस्तक आपके बेहत करी समस्या से आप गुजरने वाले हैं बेहत करी अगनी परिच्छा से आप गुजरने वाले हैं ये बात मैंने आपको पहले बता दिया ताकि आप तयार रहो मैं financial loss को लेके कुछ नहीं कह रहा हूँ मैं आपके जीवन वेता रहे होते हैं फिर भी आप कही न कही समस्या में रहते हैं फिर भी आप कही न कही तनाव में रहते हैं उस तनाव की बात कर रहा हूँ मैं तो वो तनाव आपको हो सकता है वो तनाव में आप रह सकते हैं उसके बाद हिर्दर एखा भी कोई कम नहीं है ये भावुकता को तो बता ही रही है ऐसे वेक्ति समय समय भावुक हो जाएंगे ये इनको क्या चाहिए इनको खुद भी पता नहीं चलेगा कभी कबार तो ये पता चलने के लिए ये पता चले आपको ये जरूरी है कि आप इसके लिए जरूर से कुछ डाइग्नोसिस का प्रक्रिया और करा ले ताकि आप बिल्कुल तनाब में ना रहें तनाब में रहेंगे तो ये आपके लिए ही समझतिया जनक रहेगी ये आपके लिए ही परिशानी जनक रहेगी या आपके लिए ही दिक्कत वाले स्थिती रहेगी तो खेर इसका उम्हें आपको पाइदे दूँगा अपने इच्छे सहे पहसत रेका का दिन कराया है तो यहाँ पर यह इनकी positivity, negativity और यह कोई दिक्कत नहीं है आप अपने जीवन में successful रहेंगे यह मैं कह रहा हूँ बाग्य रेका बड़ी अच्छी है, बाग्य का साथ मिलेगा यह मैं कह रहा हूँ बाग्य को लेके विशेस कर दिक्कत नहीं रहेगी यह मैं कह रहा हूँ तो बाग्य को लेके दिक्कत नहीं है, परशानी नहीं है और भी नारा प्रकार के स्थितिया हैं जिनको लेके परशानी जिन्दगी पर नहीं होगी, कमफर्ट को लेके कभी दिक्कते जीबन पर नहीं होगी ये सब चीज मैं कह सकता हूँ और बहुत अराम से आपके तली मुझे दिखा और समझा भी रही है तो अभी जीबन रेका के विशलेशन से आपके आगी के जिन्दग के क्लियर कर देते हैं तो ये मस्तिक से रेका, ये जीबन रेका बहुत जल्दी इंडिपेंडेंट हो गए कुछ राहू रेखाएं बच्पन में थी तो परहाई लिखाई में थोड़ा प्रभावित रही होगी और वो दिखी भी रहा था मुझे, थोड़ी दिक्कते थी, परिशानिया थी, तनाव गरस्त जीवन आपने बिताया है, परिशर लिया है आपने अब परिशानिया मूल रूप से 20 वर्स के आयों के बाद जादा सुरू हुई होगी, परस्तित्या को जो विपरीत होना था, वो लगबग 19 वर्स से ही सुरू हो गया होगा, एक राहू रेका 19 वर्स में थी, फर एक 20-21 में भी राहू रेका थी है, और एक विपरीत परस्ति मिलेगी, फर 32 में मिलेगी, फर लगबग 36 में मिलेगी, फर लगबग 40 में तरक्की की होगे, उसके बाद भी जीबन ड्रेका बहतर है, तो लाइफ में विशेस का दिक्कत नहीं है, लाइफ में प्राब्लम्स नहीं होगी, लगबग 25-26 वर्स के आयों के बाद, जो अगनी मिलेगी, बात इनकी पॉजिटिविटी, नेगिटिविटी कोशन, सभी इन कहते लिक, अब जलेन अधियन के तरब चलेगा, जीजों को असपस डूपते क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफी जादा महातपूर है, देखे, सीखे, समझे, तो यहाँ पर से आगया है, इनकी अपनी सम्मार के रक्षा कर पाते हैं, जीबन में अच्छी तरक्की का जीव करते हैं, समझदारी के लूप काफे, एच्छी समझदार है, फिंगर पर खरीरे का इंडिकेट कर रही है, दिल के बड़े अच्छे विक्ति हैं, दिल में कोई किंतु परंतु वाली बात थोड़े इंट्रोवर्ड हैं, सबसे गुलना मिलना पसंद नहीं है, बुद्ध फिंगर थोड़ा छोटा जा रहा है, तो कही ने कहीं ऐसे विक्ति, दिसिजन में थोड़ी समस्या का सामना इनको करना पड़ता है, निर्ण लिदे में थोड़ी समस्या होगी, फिंगर आप तो मैं इसके लिए आपको ज़रूर उपाई दूँगा, माइंड रेका अच्छी है, दिमाग के तेज विक्ति, हरद रेका काफी शांदार है, लेकिन हाँ, एक समय के बाद ये ठीक हो रही है, बागी इसके परदे तो बहुत ज़ादा भावुकता दिख रही है मुझे, आग से दूर की नतीबी के भी योग बने हुए, तो वो भी आपकी होगी, लाइन ओफ एजोकेशन अच्छा है, समझदार है, सूरी रेका ट्राइंगल नुमा आकरती इंडिकेट कर रही है, जातक की जंदगी में तरकी, सूरी रेका ठीक ठाक है, थोड़ी से फेंड की हुए, में आगे आप बढ़ जाएंगे, बुद्ध पर करी रेका रिमाक देजे, सनमर के अच्छे बुद्धिवेक से कारे करते हैं, दोड़ो मंगल बढ़िया है, तो एनर्जेटिक तो है, एनर्जी में तो कोई डाउट ही नहीं है, चदनमा प्रबल है, पैसे जंदगी पर आए तो वही पर से एक तरबुजा, एक चतरबुजा कारनुमा करती, जो कि मंगल के पावर को और इन्हेंस कर रहा है, ये मंगल रेका भी बहुत शांदार है, कोई दिक्कत वाले बात नहीं है, लेक्जूरियस लाइफ के पुरे योग है, वो तो रहेगा, और यहाँ पर देख इरिटेशन के लाइन अभी बने हुए, तो भी आप इरिटेट मेहसूस कर भी पा रहे होंगे, तभी जाकि इरिटेशन के लाइन है, बाकि अपने शिंत रही है, आपको उपाई मिल जाएगा, तो ये था इनके तरीका पूर्णता विस्क्रेशन, अगर आपको हमारा ये व